नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम General Science के नेक्स्ट प्रश्नों को कवर करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने हंड्रेड तक के प्रश्नों को कवर किया था। खान सर का जो बुक अभी हाल ही में आया है General Science का, इसमें से हम पहला टॉपिक जो है एटॉमिक स्ट्रक्चर को कवर कर रहे हैं। हंड्रेड तक के प्रश्नों को कवर कर चुके हैं। पहला वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। आइए देखते हैं इसमें नेक्स्ट प्रश्न जो है वन हंड्रेड वन से, अमोनियम सल्फेट के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह। अमोनियम सल्फेट के एक अणु में पंद्रह परमाणु होते हैं। नेक्स्ट है, मैरी क्यूरी ने किसकी खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया? यूरेनियम, प्लूटोनियम या रेडियम या ओरम के लिए? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी रेडियम के लिए मैरी क्यूरी को नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है, बेंजीन में पाई और सिग्मा आबंध की संख्या कितनी होती है? बेंजीन में पाई बॉन्ड की संख्या और सिग्मा बॉन्ड की संख्या बताना है। तो इसका आंसर होगा option number A, pi bond की संख्या थ्री और सिग्मा बॉन्ड की संख्या ट्वेल्व होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जो तत्व है इसमें से त्रिसंयोजक है यानी ट्राइवैलेंट है? बोरॉन या इंडियम या एल्यूमिनियम? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी जो है ट्राइवैलेंट तत्व है। नेक्स्ट है, परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन द्वारा प्रोटॉन पर आरोपित बल क्या कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नाभिकीय बल। परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन द्वारा प्रोटॉन पर जो आरोपित बल कहलाता है उसको नाभिकीय बल कहा जाता है। नेक्स्ट है, विसरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कौन सा इसमें से सही नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ये कथन सही नहीं है। गैसों के विसरण की दर उनके आयतन पर निर्भर करती है, ये स्टेटमेंट क्या है, सही नहीं है। बाकी तीनों स्टेटमेंट जो है इसमें से सही होगा। विसरण में कण जो होगा उच्च सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर गति करते हैं। गैसों के विसरण की दर ठोस और द्रव की तुलना में अधिक होती है। विसरण केवल तभी संभव है जब पदार्थ कण लगातार गतिमान अवस्था में हो। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है और ये क्या है, गलत है। नेक्स्ट है, क्योंकि कार्बन चतुर्संयोजक होने के कारण और उनके सहसंयोजक बंध बनाने के कारण कार्बन क्या दर्शाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी श्रृंखला बंधन। नेक्स्ट है, वह रासायनिक बंध कौन सा है जिसमें परमाणुओं के संयोजन से अणुओं का निर्माण होता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी विद्युत स्थैतिक बल। नेक्स्ट है, परमाणु बलों के सिद्धांत की खोज किसने की? तो इसका आंसर होगा option number A Hideki Yukawa. परमाणु बलों के सिद्धांत की खोज इसने की थी।
नेक्स्ट है, प्रायः धनावेशित तत्वों की संयोजकता कितनी होती है? धनावेशित तत्वों की संयोजकता होगी एक, दो, तीन। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, परमाणुओं से प्राप्त ऊर्जा को क्या कहा जाता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नाभिकीय ऊर्जा। नेक्स्ट है, गैसों की मात्रा व्युत्क्रमानुपाती होता है किसके? दाब के या समय के या घनत्व के या उनके द्रव्यमान के? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दाब के। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा विकल्प सहसंयोजक यौगिक का गुण नहीं है? कौन सा विकल्प जो दिया गया इनमें से सहसंयोजक का गुण नहीं होगा? विकल्प दिया गया है इसमें से गलनांक जो होगा उसका उच्च होगा और क्वथनांक यह जो है कथन सही नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न आइए देखते हैं। रेडियो सक्रियता का आविष्कार जो है किसने किया था? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह बहुत बार पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा option number C, Henri Becquerel के द्वारा। नेक्स्ट है, वह तत्व जिसके अणुओं में तीन संयुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं उसका एक उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो इसका आंसर होगा option number D, aluminium. Next है, कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता कितनी होगी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चार। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता चार होती है। नेक्स्ट है, रेडियम किस खनिज से प्राप्त होता है? रेडियम जो होगा किस तत्व से प्राप्त होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पिच ब्लेंड से। नेक्स्ट है, डाल्टन का आंशिक दाब का नियम निम्नलिखित में से किस समीकरण पर लागू होता है? डाल्टन का आंशिक दाब का नियम CO plus H two, यानी आंसर होगा इसका ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रेडियो एक्टिव जो है तत्व नहीं है? प्लूटोनियम, टाइटेनियम या यूरेनियम या थोरियम? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, टाइटेनियम जो है रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। नेक्स्ट है, बड़े परमाणुओं वाले तत्वों से बने बंध जो होते हैं कैसे होते हैं? बहुत कमजोर या कमजोर या मजबूत होंगे? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बहुत कमजोर।
नेक्स्ट है, फास्फोरस के एक परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तीन, चार या दो या पाँच? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी पाँच। फास्फोरस के एक परमाणु में पाँच जो होगा संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या होगा। नेक्स्ट है, अमोनिया के नाइट्रोजन की संयोजकता कितनी होती है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी थ्री होगी। नेक्स्ट है, पिच ब्लेंड जो है किससे संबंधित है? यह रिपीट है, तो याद रखिएगा पिच ब्लेंड जो है रेडियम से होगा या यूरेनियम से होगा या थोरियम से होगा या प्लूटोनियम से। आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, किसी तत्व की संयोजक शक्ति क्या कहलाती है? परमाणुकता या अणुभारता या सामान्यता या संयोजकता। किसी तत्व की संयोजकता शक्ति जो होगी संयोजकता कहलाएगी, ऑप्शन डी इसका सही होगा। नेक्स्ट है, गैसों का कौन सा गुण इन्हें सुवाह्य बनाता है? विसरण, संपीड़ता या आकार या आयतन। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी संपीड़ता। नेक्स्ट है, एक रेडियोधर्मी धातु जो केंद्रित ऊर्जा का एक प्रचुर स्रोत है और सत्रह सौ नवासी में इसकी खोज की गई थी, इसकी परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर 92 है। तो इनमें से यह कौन सा है? सोना है या सिलिकॉन है या रेडॉन है या यूरेनियम है? इसका आंसर होगा option number D uranium. Next है, एक तत्व A formula A three O four के साथ ऑक्साइड बनाता है, तत्व ए की संयोजकता क्या होगी? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए फोर होगा। नेक्स्ट है, आयनिक यौगिकों में आयन एक दूसरे से आकर्षित करते हैं और मौजूद जुड़े होते हैं किसके साथ? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विद्युत स्थैतिक बलों के साथ जो है जुड़े होते हैं। नेक्स्ट है, यदि एल्यूमिनियम की संयोजकता तीन और ऑक्सीजन की दो है तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या होगा? आंसर होगा option number D A L two O three. Next है, मैग्नीशियम की परमाणु संख्या ट्वेल्व है और इसकी संयोजकता कितनी होगी? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्लस टू होगी। मैग्नीशियम की परमाणु संख्या अगर ट्वेल्व है तो इसकी संयोजकता होगी जो प्लस टू होगी। नेक्स्ट है, ऑक्सीजन के सापेक्ष क्लोरीन की संयोजकता कितनी होती है? आंसर होगा ऑप्शन डी सेवन।
नेक्स्ट है, बड़े परमाणुओं वाले तत्वों से बने आबंध जो होते हैं बहुत कमज़ोर होते हैं या मजबूत होते हैं या बहुत मजबूत होते हैं। रिपीट क्वेश्चन है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बहुत कमज़ोर होते हैं। बड़े परमाणु वाले तत्वों से जो बंध बनते हैं वो बहुत कमज़ोर होते हैं। नेक्स्ट है, कार्बन डाइऑक्साइड के सभी नमूनों में थ्री is to eight के द्रव्यमान का अनुपात है। इसमें कार्बन और ऑक्सीजन जो होती है यह किसके साथ सहमति होगी? इसके आंसर होगा ऑप्शन बी, लगातार समानुपात होगा। नेक्स्ट है, सहसंयोजी आबंध के दो परमाणुओं के बीच आबंध की मैक्सिमम नंबर कितनी हो सकती है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, सहसंयोजी आबंध के दो परमाणुओं के बीच आबंध की मैक्सिमम संख्या थ्री हो सकती है। नेक्स्ट है, लिथियम नाइट्राइड का सूत्र जो होगा क्या होगा? इसका आंसर होगा option number C, L I three N two, इसका सूत्र होगा लिथियम नाइट्राइड का। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन टू आबंध में बनाने वाले भाग लेते हैं। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, छः। नेक्स्ट है, संयोजित बॉन्डेड अणुओं में निम्नलिखित में से गलनांक और क्वथनांक बिंदु होते हैं, क्योंकि सहसंयोजित जो बॉन्ड होते हैं इसमें अणुओं के गलनांक और क्वथनांक बिंदु यह हो गए इंटरमोलिक्यूलर बल द्वारा जुड़े होते हैं। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही। नेक्स्ट है, क्यूप्रस ऑक्साइड में कॉपर की संयोजकता क्या होती है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एक होगी। नेक्स्ट है, सहसंयोजक यौगिक क्या कहलाते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सही, इनमें से सभी जुड़ने वाले परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी द्वारा बनते हैं, विद्युत के कुचालक होते हैं और यह जो है यौगिक का गलनांक और क्वथनांक निम्न होता है। तो इनमें से इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से कौन सा अणु जो है सहसंयोजक नहीं है? फिगर दिया हुआ है, पहला और दूसरा और तीसरा और चौथा। पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा जो है, फिगर थोड़ा सा बड़ा है, इनमें से कौन सा सहसंयोजक अणु नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जो दिया गया है यह सहसंयोजक नहीं है। कैल्शियम और ऑक्सीजन का दिया गया है स्ट्रक्चर बना के।
नेक्स्ट है, दिया गया है मिलान करने के लिए इनमें से कौन सा संयोजकता जो दिया गया है गलत है, चयन करना है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, तीन जो है सही दिए गए हैं और यह जो है गलत है, ऑक्सीजन का दिया गया है और वन। नेक्स्ट है, एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान अभिक्रियाओं और उत्पादों के द्रव्यमानों का योग अपरिवर्तित रहता है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत। नेक्स्ट है, तत्व एक्स चतुर्संयोजक और तत्व वाई जो दिया गया है द्विसंयोजक है, तो इन दो तत्वों से बना यौगिक क्या कहलाएगा? आंसर होगा option number C, X Y two. Next है, परिवर्तनीय संयोजकता दर्शाती है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संक्रमण तत्व से। नेक्स्ट है, निश्चित नियम अनुपात में इनमें से कौन सा दिया गया है? अनुपात दिया गया है, यह दो बार पूछा गया ग्रुप डी में, एक जो है शिफ्ट थ्री में और एक शिफ्ट दो में अनुपात दिया गया है अचर का, इसमें से बताना है। आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, रासायनिक पदार्थ में तत्व हमेशा द्रव्यमान के निश्चित अनुपात में मौजूद रहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। यह जो है निश्चित नियम के अनुसार जो है दिया गया है। नेक्स्ट है, सहसंयोजक बंध के दो परमाणुओं के बीच। आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी द्वारा बनते हैं। सहसंयोजक बंध जो होते हैं दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन की साझेदारी के द्वारा बनते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस तत्व की तीन संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? एल्यूमिनियम, एजी या एयू या सीए। इसका आंसर होगा option number A, aluminium. Next है, कौन सा नियम कहता है कि रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो उत्पन्न किया जाता है और ना ही नष्ट किया जाता है? कौन सा नियम कहता है कि रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान न तो उत्पन्न होगा और ना ही नष्ट होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से किसने जो है स्थिर नियम के प्रतिपादन दिया था? आंसर होगा option number B, Joseph Proust.